स्वागत है आपका खुश्यों के तेहार में यहां हम तेहार की तयारी से पूजा की थाली तक का सफर पूरा करेंगे आज की वीडियो में जानिए इस सल शारद्य नवरात्री में किस वहन पर होगा देवी का आगमन और कैसे होगी विदाई शारद्य नवरात्री सभी नवरात्रियों में सबसे अधिक लोग प्रिये एव महत्वपून नवरात्री है शारद्य नवरात्री को महा नवरात्री के नाम से भी जाना जाता है शारद्य नवरात्री चंद्रमास आश्वीन में शरदरीतु के समय आती है शारद्य नवरात्री के नौ दिन देवी आदी शक्ती के नौ रूपों को समर्पित होते हैं शारद्य नवरात्री सितंबर अत्व अक्टूबर माह में पढ़ती है शारद्य नवरात्री के इस नौ दिवस्य उत्सव का समापन दसवे दिन देशारा को होता है जिसे विजे दाश्मी भी कहते हैं हम सभी जानते हैं कि मा दुर्गा का वहन सिंग है लेकिन हर नवरात्री पर देवी दुर्गा प्रित्वी पर अलग अलग वहन पर सवार होकर आती है देवी के अलग-अलग वहनों पर सवार होकर आने से इसका अलग-अलग फल बताया गया है शारद्य नवरात्री 2024 में मा दुर्गा पालकी पर सवार होकर आएंगी इस वर्ष शारद्य नवरात्री के शुरुआ तीन अक्टूबर गुरुवार को हो रही है ऐसे में मा दुर्गा गुरुवार को पालकी पर सवार होकर आएंगी जिसे शुभ माना जाता है हाला कि मा जब पालकी या डोली पर आती हैं तो महमारी का भै बना रहता है देवी भागवत के अनुसार नवरात्र का आखरी दिन तै करता है कि जाते समय माता का वहन कौन सा होगा अर्थार्थ नवरात्र के अंतिव दिन कौन सा दिन है उसी के अनुसार देवी का वहन भी तै होता है इस वर्षित शारद ये नवरात्री का आखरी दिन शनिवार को पढ़ रहा है ऐसे में माता की विदाई चर्णा युद यानी मुर्गे पर होगी मुर्गे पदेवी की विदाई से दुख और कस्क में वृद्धी होती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें साथी बेल नोटिफाई करना ना भूले इससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचेगी यहां तक बने रहने के लिए आप सब का धन्यवान जैमाता दी